आपको लगता होगा कि अभी कलयुग चल रहा है और बहुत सारे लोगों को अभी यही लगता है कि कलयुग चल रहा है, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जिससे कि आपकी जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो सकती है। तो पूरे एविडेंस और डिटेल के साथ आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर कौन सा युग चल रहा है, मुझे क्या लगता है कि अभी कौन सा युग चल रहा है, और सदी के सबसे बड़े एस्ट्रोलॉजर Sri Yukteswar Giri के अनुसार कौन सा युग चल रहा है। मैंने जब एक किताब पढ़ी the holy science, तो उसमें कुछ डिटेल्स दिए गए हैं yukteswar Giri के द्वारा, जिससे कि हमें ये समझ में आता है कि युगों का जो साइकिल है उसमें कौन सा समय अभी चल रहा है। और जब मैंने उस चीज़ को पढ़ा तो मेरा माइंड ये सोचने पे मजबूर हो गया कि क्या ये बातें सच में सही है। तो मैंने कोशिश की इसको वेरीफाई करने की। अभी तक मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी की जो साइंस है वो इतनी डेवलप्ड नहीं हुई है कि वो पता कर पाए कि ये किस हद तक सच है। लेकिन कुछ जो चीज़ें हैं जो yukteswar Giri ने बताई हैं और जो ग्यारह बारह हज़ार साल पहले जो ऋषियों ने बताई थी एस्ट्रोनॉमी के बारे में, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। और अपने आप में ही ये साइंस इतना डीप है कि मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी भी अभी तक वहाँ तक पहुँची नहीं है। तो सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि युगों का साइकिल आखिर है क्या। yukteswar Giri कहते हैं कि युगों का जो साइकिल है वो चौबीस हज़ार साल का होता है, लेकिन ये जो चौबीस हज़ार साल का साइकिल है ये किस चीज़ पे निर्धारित है। yukteswar Giri कहते हैं कि सन का एक डुअल है, यानी कि हमारा जो सूर्य है उसका एक डुअल है जिसके साथ वो रोटेट करता है। और जब मैंने रिसर्च किया तो मैंने पाया कि वो डुअल कहीं ना कहीं जो सीरियस स्टार है वो हो सकता है। जी हाँ, सीरियस, जिसे हिंदी में व्याध तारा भी बोलते हैं, और ये जो तारा है वो रात के समय पृथ्वी से सबसे ज़्यादा चमकीला नज़र आता है। ये सूर्य के सबसे करीबी तारों में से एक है। माना जाता है पुराने जो ऋषि मुनि हैं वो ऐसा समझते हैं कि सीरियस और सूर्य जो है वो एक ऑर्बिट में एक दूसरे के अराउंड घूमते हैं, और इस ऑर्बिट को पूरा करने में, इस पूरे रिवोल्यूशन को पूरा करने में सूर्य को चौबीस हज़ार साल लगते हैं। चौबीस हज़ार साल का जो साइकिल होता है ये दो भाग में बटा है, और जब भी ये घटनाक्रम होती है इस समय ऐसा होता है कि ये जो दोनों तारे हैं सूर्य और सीरियस, जब भी ये एक दूसरे के करीब आते हैं तो सन की जो दूरी है गैलेक्टिक सेंटर से, यानी कि हमारी आकाश गंगा की जो सेंटर है उससे कम हो जाती है। और जब सूर्य की दूरी गैलेक्टिक सेंटर से थोड़ी कम हो जाती है, वहीं पे जो ह्यूमन कॉन्शियसनेस की जो फुल पोटेंशियल है वो उभर के आती है और उसी युग को सतयुग कहते हैं, जहाँ पे ह्यूमन कॉन्शियसनेस 100% इवॉल्व होती है। कलयुग की अगर बात करें तो कलयुग में ह्यूमन कॉन्शियसनेस 25% ही रहती है, जिसके वजह से ह्यूमन माइंड और ह्यूमन परसेप्शन जो है, उसकी जो इंटेलिजेंस है इंसानों की, वो सिर्फ मटेरियल चीज़ों को ही परसीव कर पाते हैं और मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज कलयुग में नहीं होती। तो आप अगर देखें कि कौन सा ऐसा टाइम था जब इंसान को इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं थी, तो अगर आप 1700 के पहले देखेंगे तो उस समय इलेक्ट्रिसिटी की डिस्कवरी शायद नहीं थी और वहाँ पे आप देखेंगे कि ह्यूमन को इलेक्ट्रिसिटी या मैग्नेटिज्म के बारे में कोई नॉलेज नहीं था और यही कारण था कि इंसान जो है उस समय किसी भी प्रकार की जो गैजेट्स है इलेक्ट्रिसिटी वाली, वो सारी चीज़ें यूज़ नहीं करता था। लेकिन 1700 के बाद जब आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे एवोल्यूशन हुआ। 1700 में न्यूटन ने ग्रेविटेशन की खोज की और उसके बाद धीरे-धीरे जाके जब एवोल्यूशन होने लगा तब जाके धीरे-धीरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और ये सारी चीज़ों का आविष्कार हुआ। तो आप ये समझिए कि जब इंसान पूरे तरीके से अंधेरे में था, इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी इंसान के पास, मैग्नेटिज्म के बारे में कोई नॉलेज नहीं था, तो क्या वो युग कलयुग नहीं है? और अभी जब हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी की नॉलेज है, मैग्नेटिज्म की नॉलेज है, हाँ हालांकि पूरी नॉलेज नहीं है, तो अभी कौन सा युग चल रहा है? तो हम बात कर रहे थे युगों के साइकिल के बारे में और इन युगों के साइकिल में 24,000 साल का जो साइकिल होता है और ये साइकिल जो दो भागों में बटा हुआ है, तो इन दोनों भागों में सारे युग एक एक बार आते हैं। सतयुग 4800 इयर्स का होता है, यानी कि 4800 सालों का होता है, जिसमें कि पहले जो 400 साल होते हैं वो ट्रांजिशन फेज़ के होते हैं और आखिरी के 400 साल ट्रांजिशन फेज़ के होते हैं, यानी कि सतयुग के बाद आएगा त्रेता और सतयुग से त्रेता का जो ट्रांजिशन होगा उसमें 400 साल लगेंगे। फिर त्रेता युग जो है वो 3600 ईयर्स का होता है, यानी कि 3600 सालों का, जिसमें से 300 साल आगे और 300 साल पीछे ट्रांजिशन फेजेस होते हैं। और उसके बाद आता है द्वापर जो कि 2400 साल का होता है, 2400 ईयर्स, जिसमें 200 साल की ट्रांजिशन पीरियड आगे और पीछे होती है, मिला के 400 साल। और आखिरी में आता है कलयुग जो कि 1200 साल का होता है और इसमें भी ट्रांजिशन फेजेस होते हैं 100 ईयर्स के आगे और पीछे। तो इस प्रकार से 12,000 ईयर्स का एक साइकिल चलता है। और जब कलयुग एंड होता है, यानी कि जब सूर्य सबसे दूर है सीरियस से, तो उसके बाद सूर्य एसेंड करना शुरू करता है, यानी कि फिर उसके पास आना शुरू करता है और फिर कलयुग का दूसरा फेज़ स्टार्ट होता है जो कि फिर से 1200 साल का होता है और उसमें भी ट्रांजिशन पीरियड्स होती हैं। तो यहाँ जो पहला 1200 साल का पीरियड था वो कलयुग में एंट्री का था और जो दूसरा है वो कलयुग से निकलने का है। कलयुग का जब पहला फेज़ ख़त्म हुआ असेंडिंग वाला, यानी कि कलयुग जब चढ़ रहा था, और फिर जब दूसरा फेज़ बारह सौ सालों का स्टार्ट हुआ डिसेंडिंग वाला, जब कलयुग उतर रहा है, उसके बाद फिर से आता है द्वापर, और फिर द्वापर के बाद त्रेता, और त्रेता के बाद वापस सतयुग जो कि 4800 सालों का होता है। और सतयुग का एसेंडिंग फेज़ तब शुरू होता है और उसके बाद वापस से 4800 सालों का सतयुग का डिसेंडिंग फेज शुरू होता है। सन की जो दूरी है सीरियस से वो बढ़ने लगती है और वही है डिसेंडिंग फेज, जबकि सूर्य जो है वो विष्णु नाभि से दूर जा रहा है। विष्णु नाभि यानी कि हमारे गैलेक्टिक सेंटर से। तो ये साइकिल मैं समझता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं पूरे डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ एस्ट्रोनॉमी के, क्योंकि अगर मैं पूरी डिटेल्स में बात करूँगा राशियों के बारे में कि किस राशि में कब सन कहाँ एंटर करता है, तो शायद आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी। मैं एक पिक्चर यहाँ पे दे दूंगा जिस पिक्चर में वो सारे साइकिल्स आपको समझ में आएंगे वो उस फोटो को देख के। अब बात करेंगे कि सूर्य और जो सीरियस तारा है इनकी पोजीशनिंग क्या है। सूर्य की जो ऑर्बिट है वो ज़्यादा लंबी है मुकाबले सीरियस, और यही कारण है कि सूर्य जब सीरियस से दूर जाता है तो वो गैलेक्टिक सेंटर से भी दूर जाता है, और जब सीरियस के पास आता है सूर्य तो गैलेक्टिक सेंटर के भी पास आता है। और जैसे जैसे सूर्य गैलेक्टिक सेंटर यानी कि विष्णु नाभि के पास बढ़ता है तो कॉन्शियसनेस में राइज देखने को मिलती है। और ये जो साइकिल मैंने आपको ऑलरेडी बताया, जब सूर्य दूर जाता है वो 12,000 सालों का साइकिल है, और जब उसके बाद वापस से सूर्य जब पास आने लगता है वो फिर 12,000 सालों का साइकिल। अब बात करेंगे कि कलयुग शुरू कब हुआ और एंड कब हुआ। 11,500 बीसी में सतयुग अपने चरम पे था, यानी कि सूर्य सबसे करीब था विष्णु नाभि के और सीरियस के। उसके बाद सूर्य का डिसेंडिंग फेज स्टार्ट हुआ, यानी कि वो दूर जाने लगा विष्णु नाभि से। तो 11,500 बीसी और अभी के अगर आप 2024 साल जोड़ दे तो करीब करीब 13,000 साल पहले कलयुग धीरे धीरे अपने सेकंड फेज में आ गया, यानी कि दूसरे फेज में। और उस हिसाब से अगर अभी आप कैलकुलेशन करेंगे तो उस कैलकुलेशन के हिसाब से हम 1700 में कलयुग का अंत देख चुके हैं, यानी कि 1600 एडी से लेके, यानी 1600 ईस्वी से लेके 1700 ईस्वी तक जो फेज़ था 100 साल, वो कलयुग के एंड का ट्रांजिशन था। कलयुग से द्वापर में हम जा रहे थे और 1700 के बाद का जो टाइम है वो द्वापर का चल रहा है, यानी कि हम द्वापर में ऑलरेडी 324 साल निकाल चुके हैं। और आप देखेंगे कि इन 324 सालों में इलेक्ट्रॉनिक और मैग्नेटिक डेवलपमेंट कितनी ज़्यादा हुई है और ह्यूमन इंटेलिजेंस किस प्रकार से इवॉल्व हुआ है। लेकिन गलती कहाँ हो रही थी?
जब भी कलयुग के दौरान पंचांग बन रहा था, यानी कि जब राजा परीक्षित का समय था, उस समय जब पांडव छोड़ के चले गए सारा राजपाट हिमालय की ओर, क्योंकि हिमालय को पृथ्वी का स्वर्ग माना जाता है, तो पांडव हिमालय की ओर चले गए और परीक्षित को युधिष्ठिर ने सारा राजपाट सौंप दिया। और उस समय राजा परीक्षित के राज्यसभा में कोई ऐसा व्यक्ति या कोई ऐसा एस्ट्रोलॉजर नहीं था जो सही सही कैलकुलेशन कर पाए युगों की और आने वाले समय की। और यहीं पे गलती हुई उनसे पंचांग बनाने में। कलयुग के डार्क एज में एक एस्ट्रोनॉमर थे जिनका नाम था कुल्लूका भट्टा, और कुल्लूका भट्ट ने एक ऐसी गलती कर दी जिसके वजह से सारी जो कैलकुलेशन है युगों की वो गड़बड़ हुई। और कुल्लूका भट्टा ने ये कह दिया कि जो भी कैलकुलेशंस है, यानी कि अगर कलयुग 1200 साल का है तो उन्होंने ये बता दिया कि 1200 साल में जो एक साल है वो एक डिवाइन ईयर है, यानी कि 1200 डिवाइन ईयर्स बोल के उन्होंने कैलकुलेट कर दिया, यानी कि ब्रह्मा के 1200 साल। और ब्रह्मा के जो 1200 साल होते हैं उनमें से एक साल जो होता है वो 360 सोलर ईयर के बराबर होता है, यानी कि पृथ्वी के 360 साल के बराबर होता है। और इस हिसाब से जो कैलकुलेशन बैठा वो कलयुग का 4,32,000 साल था, जो कि कहीं ना कहीं गलत है। कलयुग 4,32,000 सालों का नहीं हो सकता। केवल कलयुग ही नहीं, जितने भी युगों का साइकिल है वो इतने लंबे नहीं हो सकते। तो हमें डिवाइन ईयर्स को यहाँ पे कैलकुलेशन में नहीं लेना था, लेकिन कुल्लुका भट्टा ने डिवाइन ईयर्स को कैलकुलेशन में लिया और जिसके वजह से उन्होंने ये बोल दिया कि कलयुग की जो अवधि है वो 4,32,000 सालों की है। तो कुल्लुका भट्टा के हिसाब से कलयुग में हम सिर्फ 5,000 साल तक गए, अभी और 4,27,000 साल बाकी है, जो कि मेरे हिसाब से भी गलत मुझे प्रतीत होता है। और ये एक पंचांग में गलती हुई थी क्योंकि वो डार्क एज था, गलती वहाँ पे तो होनी ही थी, लेकिन ये करेक्शन करना भूल गए लोग। लेकिन फिर भी लोग इसे स्वीकार नहीं करेंगे। आज के जो धर्म के रक्षक हैं वो लोग इसे स्वीकार करने को तैयार नहीं है, क्योंकि उनकी जो दुकानें हैं वो इसी बात पे चल रही है कि अभी कलयुग चल रहा है और तुम मेरे पास आओ, हम ही तुम्हें बचा सकते हैं। तो ये कुछ लोग हैं जो इस बात का फ़ायदा उठाते हैं कि अभी भी कलयुग चल रहा है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप समझे, जो भी मैंने रिसर्च की है, मैंने मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी की भी रिसर्च की है और फिर जो भी एविडेंसेस मुझे मिले हैं वो सारी रिसर्च के बाद मुझे ये समझ में आया है कि मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी अभी भी ये डिसाइड नहीं कर पाया है कि सीरियस सन का डुअल है या नहीं है। जिस प्रकार से सारे कॉन्स्टेलेशंस स्काई में मूव करते हैं, सीरियस उस प्रकार से मूव नहीं करता। और कहीं ना कहीं इस बात से ये साबित होता है क्योंकि सीरियस एक जगह पे फिक्स नज़र आता है, ये बाकी तारों जैसा नहीं है। इसीलिए हमें ये समझ में आता है कि सीरियस का कुछ और स्टोरी है। और अभी तो साइंटिस्ट ने ये भी पता लगाया है कि सीरियस जो है वो सन के करीब आ रहा है धीरे धीरे। Sirius is approaching sun, scientist ने ये बोला है, जिससे ये साबित होता है कि अब जो है कलयुग का डिसेंडिंग फेज है, यानी कि कलयुग खत्म हो रहा है और हम ऑलरेडी द्वापर में जा चुके हैं, तभी तो सन सीरियस के करीब आ रहा है और सन हमारे गैलेक्टिक सेंटर के भी धीरे धीरे करीब आ रहा है। और एक जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा, सीरियस के साथ और एक स्टार है। सीरियस जो बड़ा स्टार है वो सीरियस ए है और उसके साथ सीरियस बी भी है, जो कि एक ड्वार्फ स्टार है, जो अपनी जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट कर चुका है और उसका जो मास है बिल्कुल कंडेंस हो चुका है। अब हम बात करेंगे कि अगर कलयुग का अंत हो चुका है 1700 एडी में, यानी कि आज से 324 साल पहले, तो आखिर Kalki avatar कौन थे और कल्कि क्या अभी आने वाले हैं या कलयुग का जब अंत हुआ तब कल्कि आ चुके थे। जो भी मैंने रिसर्च की और जो भी मुझे समझ में आया, मुझे ये समझ में आया जब मैंने अवतारों को देखा तो भगवान बुद्ध का जो अवतार हुआ था वो हुआ था कलयुग के शुरुआत के पहले कहीं ना कहीं। जब जीसस क्राइस्ट आए थे वो भी कलयुग का शुरुआत ही था। तो बुद्ध और जीसस क्राइस्ट के आने में ज़्यादा सालों का फ़र्क नहीं था, करीब पाँच या छः सौ साल का फ़र्क था, क्योंकि बुद्ध आए थे 632 बीसी शायद इस टाइम में और तीन से छः एडी के बीच में जीसस क्राइस्ट आए थे। तो ये जो टाइमलाइन है ये कलयुग का शुरुआत था और बुद्ध को वैसे भी हम Kalki avatar नहीं मानते हैं और ऐसा बोला गया था हमारे पुराने शास्त्रों में और अभी भी जो पुराण लिखे गए हैं उस उनमें भी कहा जाता है कि जो कल्कि के जो अवतार हैं वो कलयुग के अंत में आएंगे। तो आप सोचिए कि कलयुग के अंत का जो समय था, यानी कि सोलह सौ ईस्वी से लेके सत्रह सौ ईस्वी के बीच में कौन ऐसे अवतार होंगे। और जब मैंने सारी चीज़ों को देखा तो मुझे शिवाजी एक ऐसे व्यक्ति दिखते हैं जो कि कल्कि से बहुत ज़्यादा मेल खाते हैं। उनका जो अपीयरेंस है, घोड़े पे बैठना, तलवार के साथ और रक्षा करना धर्म की, शिवाजी ने कहीं कहीं ना कहीं इन सारे कामों को किया है। और उनका जो जन्म हुआ था वो बहुत यज्ञ और हवन करने के बाद हुआ था। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि शिवाजी हो सकता है कि वो कलयुग के एक अवतार थे जो कि कल्कि हो सकते हैं। आपको क्या लगता है, आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैंने astrology के ऊपर भी एक वीडियो बनाई थी और वहाँ पे भी मैंने yukteswar Giri की बात की थी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप वो वीडियो जाके देखिएगा, यहाँ क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं, आपको वो वीडियो भी बहुत ही पसंद आएगा।